हलो गाइज, वेलकम तो आर चैनल, सेंटर फॉर सोशल स्टडीज, मैं हूँ जतिन, और मैं आज आप लोग को क्लास 11 में मैथमेटिक से रिलेटिड कुछ इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ, इसमें आम लोग एक बुक कर डिसकेशन करेंगे, जिसको आप सप्लिमे इसको अच्छे से पड़े, अपने एक्जाम में मार्क्स अच्छे जाज से अदर स्कोर करें, अपनी लॉलेज को एहनांस करें, ताकि जब कॉलिज में जाएं और इस अब्टेट को फिर से पड़ें, तो आप लोग को ज़्यादा डिफिकल्टी फेस ना करनी पड़े, तो आप लोग इस पड़ को पड़ सकते हैं, इस बुक में आप लोग को बहुत सारे चैपटर्स मिलेगे आपके आप लोग को और देखने को मिलेगे, यहाँपर 33 चैपटर्स को शो किया गया है, क्लास 11 की बुक में, तो जब कि आपके एंस यहादा बुक्तर इतने chapters नहीं है तो वहाँ पर क्या है कि आपके जो NCIT के chapters उनको यहाँ पर split कर दिया गया है उसको divide कर दिया गया है इसलिए यहाँ पर chapters ज्यादा है और आपको किसी भी book में इसके जितने examples नहीं मिलेंगे ना examples मिलेंगे नहीं इसके इतना better content मिलेगा पर अभी भी यहीं कहुँआ NCIT is the first priority देन आप इसको जा सकते हैं अगर आप लोग अपनी knowledge को ज्यादा से ज्यादा enhance करना चाते हैं और marks score करना चाते हैं सो यह book थोड़ी सी ज्यादा मतला 33 chapters होने के कारण बड़ी है इसलिए मैंने इसको 2 parts में divide कर लिया है mathematics को दो पार्ट में तो अभी आप यहां पर देख सकते हैं इस book को यहां पर मैं आपको content दिखा चुका हूं 33 chapters यहां पर content में दिये हुए हैं मैं आपको वीडियो की description में नीचे आपको मैं बता दूँगा वह website जो है जहांसे आप order कर सकते हैं आडी शर्मा mathematics को वो मैं आपको दे दूँगा Amazon यह flipkart यह जो भी है तो आप लोग वहां से आके इस book को order कर सकते हैं और use कर सकते हैं अपने comment हम लोग एक चीज और पूछना चाहेंगे हमारे चैनल पर ऐसा हो रहा है कि जो लोग वीडियो देख रहे हैं वो पता नहीं subscribe क्यों नहीं कर रहे हैं अगर आप लोग हमारे चैनल को subscribe करेंगे हमारी वीडियो को like and share करेंगे तो इससे हमें motivation मिलेगा यह data हमने youtube studio की app से लिया हुआ है यह आप देख सकते हैं तो please motivate करना है हमें please हमें help कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए अब हम वापस अपनी वीडियो पर आते हैं जहां पर हम आडि शर्मा का जिक्र कर रहे थे तो यहां पर मैंने जैसे आपको कहा आपको इसके जितने examples किसी भी other book में नहीं मिलेंगे maths की supplementary के लिए so please go through this book mathematics by i.d. शर्मा और अपने comments अपने मनलब जो भी reviews हैं आप comment section में दे सकते हैं please video को like कीजिए share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe करना ना बोलिए thank you